बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, I hope you people are all right. और आज 19 मई हम पढ़ने जा रहे हैं जी <clears throat> टॉपिक 9.1 है आपकी बुक का। हाफ हम कल पढ़ चुके थे, जिसमें हमने रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल रिएक्शन का डिफरेंस देखा था, ठीक है, और रिएक्शन और प्रोडक्ट के बारे में भी देखा था, और एक हमने वाटर की एग्जांपल देखी थी, ठीक है जी। तो आज हमने इस टॉपिक का नेक्स्ट हाफ देखना है, जो कि आपको मिलेगा पेज नंबर थ्री पे। लर्निंग आउटकम्स क्या हैं जी हमारे, एग्जाम्पल देखनी है आज हमने reversible reaction की। इरिवर्सिबल रिएक्शन मैंने आपको कहा था अगर उसकी आपने एग्जाम्पल लिखनी हो तो आप वाटर वाली एग्जाम्पल लिखोगे, लेकिन अगर आपने reversible reaction की एग्जाम्पल लिखनी है तो आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं formation of hydrogen iodide, जो Hydrogen Iodide की फॉर्मेशन है, ये आपने लिखनी है example of reversible reaction में, ठीक है जी। तो अपना टॉपिक स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा हम अपने प्रीवियस कॉन्सेप्ट को रिवाइज कर लेते हैं जो हमने पढ़ा था about the reversible and irreversible reaction. अच्छा जी, हमने कहा था जी कि जो चीज़ें रिएक्ट करती हैं उनको हम रिएक्टेंट्स कहते हैं और जो चीज़ें बनती हैं उनको हम प्रोडक्ट्स कहते हैं। अगर सारे के सारे रिएक्टेंट्स प्रोडक्ट्स में चेंज हो जाएं और प्रोडक्ट्स वापस रिएक्टेंट्स में चेंज ना हो तो वो हमारा इरिवर्सिबल रिएक्शन होगा। लेकिन अगर दोनों डायरेक्शन में हमारा रिएक्शन जाएगा, यानी फॉरवर्ड भी जाएगा और रिवर्स भी जाएगा, फॉरवर्ड भी जाएगा बैकवर्ड भी जाएगा, तो वो कौन सा होगा, वो reversible reaction होगा। तो आज हम reversible reaction को ही पढ़ना है चूँकि डिटेल में, तो इसलिए इसका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा दोबारा देख लें कि रिएक्टेंट जो है प्रोडक्ट्स में चेंज होंगे और प्रोडक्ट्स वापस रिएक्टेंट्स में चेंज होंगे, इसलिए हम इसको डबल एरो से रिप्रेजेंट करते हैं। और ये जाता है दोनों डायरेक्शंस में, यानी फॉरवर्ड भी और रिवर्स में भी। फॉरवर्ड का मतलब रिएक्टेंट टू प्रोडक्ट्स और रिवर्स का मतलब प्रोडक्ट्स इनटू रिएक्टेंट्स, ठीक है, वापस आ जाएंगे प्रोडक्ट्स रिएक्टेंट्स में। तो ये कौन सा रिएक्शन होगा, ये reversible reaction होगा। अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं जी। ये हेडिंग लिख लीजिएगा, reaction between hydrogen and iodine, ठीक है जी, जो आपको ये ऊपर नज़र आएंगी बॉक्स में, या आपने हेडिंग बना लेनी है अपनी बुक पे इसी तरह से। ओके जी, let us discuss a reaction between hydrogen and iodine. Hydrogen और आयोडीन का रिएक्शन हमें डिस्कस करना है। अब इस रिएक्शन को हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं, इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि हमारे पास जो आयोडीन होता है उसका कलर होता है पर्पल, ठीक है, और जो हमारे पास इन दोनों के रिएक्शन की वजह से Hydrogen Iodide यानी HI बनती है, Hydrogen Iodide वो होती है कलरलेस। तो हम इनके कलर की वजह से ये देख सकते हैं कि हमारा रिएक्शन किस डायरेक्शन में जा रहा है। अगर हमारा जो रिएक्शन मिक्सचर है वो पर्पल हो रहा है ज़्यादा, तो इसका मतलब क्या है कि उसमें आयोडीन बन रही है, और अगर वो कलरलेस हो रहा है तो उसका मतलब क्या है कि वहाँ पर Hydrogen Iodide बन रही है।
ठीक है, तो चूँकि हमारे रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स के कलर में थोड़ा सा फ़र्क है, इस वजह से हम इस रिएक्शन को स्टडी करें ताकि हम इजीली ऑब्जर्व कर सकें कि किस पॉइंट पर कौन सा रिएक्शन हो रहा है, फॉरवर्ड हो रहा है या रिवर्स हो रहा है, या दोनों अगर एक ही रेट पर हो रहे होंगे तो हमारे रिएक्शन मिक्सचर का जो कलर है वो कांस्टेंट हो जाएगा। अगर कलर कांस्टेंट हो गया, यानी वो इन बिटवीन हो गया वाइट और पर्पल के, पर्पल के, तो हम कहेंगे कि अब हमारा रिएक्शन जो है इसने इक्विलिब्रियम अटेन कर लिया। लेकिन अभी हम इक्विलिब्रियम को डिस्कस नहीं करें, अभी हम सिर्फ इस एग्जांपल को देखेंगे कि फॉरवर्ड कब जाएगा और रिवर्स कब जाएगा। पर्पल होगा तो उसका क्या मतलब है और अगर वो कलरलेस हो रहा है तो उसका क्या मतलब है। ठीक है, अच्छा जी, ये दो लाइनें लिखने के बाद उस हेडिंग के अंदर उसके बाद आपने हेडिंग बना लेनी है फॉरवर्ड रिएक्शन की। ये जो आपको ऊपर नज़र आ रहा है फॉरवर्ड रिएक्शन, यही आपने हेडिंग बना लेनी है अपनी बुक पे नेक्स्ट पैराग्राफ पे। अच्छा जी, अब हमने करना क्या है कि हाइड्रोजन और आयोडीन के वेपर्स लेने हैं एक फ्लास्क में। हाइड्रोजन जो है वो भी कलरलेस होती है, लेकिन हम उसे कंसिडर नहीं करते बिकॉज जाहिर है अगर आयोडीन बन रही है तो साथ हाइड्रोजन भी बनेगी, और अगर रिएक्ट करना है तो दोनों ने रिएक्ट करना है। ठीक है, तो हम जिन कलर्स को डिस्कस करते हैं वो हाइड्रो वो Hydrogen Iodide का कलर है और आयोडाइड का कलर यानी आयोडीन का कलर है। ठीक है जी, तो हीटिंग में क्या होगा, जब हम हीट करेंगे हाइड्रोजन और आयोडीन को क्लोज फ्लास्क में, रिमेंबर क्लोज फ्लास्क में हीट करना है, तो पर्पल कलर जो आयोडीन का वो फेड होगा। फेड का मतलब क्या है कि वो डिसअपियर होना शुरू हो जाएगा, ख़त्म होना शुरू हो जाएगा। अब ये कलर ख़त्म क्यों हो रहा है? क्योंकि आयोडीन ने रिएक्ट करना शुरू कर दिया, आयोडीन ने रिएक्ट करके कलरलेस चीज़ बनाना शुरू कर दिया। जब आयोडीन रिएक्ट करके कलरलेस चीज़ बनाएगी तो वहाँ पर क्या होगा, जब एक कलरलेस चीज़ बनेगी तो उसका जो पर्पल कलर है वो फेड होना शुरू हो जाएगा और जो कलरलेस या वाइट कलर है वो अपीयर होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से हमें पता चल जाएगा कि आयोडीन जो है उसने रिएक्ट करना शुरू कर दिया है हाइड्रोजन के साथ और Hydrogen Iodide बनाना शुरू कर दिया है। ठीक है जी, तो ये जो हमारा रिएक्शन है जिसमें हाइड्रोजन और आयोडीन रिएक्ट कर रहे हैं और Hydrogen Iodide बना रहे हैं, ये कौन सा रिएक्शन है? ये फॉरवर्ड रिएक्शन है जिसमें रिएक्टेंट्स मिलकर प्रोडक्ट्स बना रहे हैं। ठीक है जी, तो यहाँ पर आपको क्या नज़र आ रहा है? <clears throat> हाइड्रोजन गैस और आयोडीन गैस रिएक्ट करके Hydrogen Iodide बना रहे हैं जब उनको हमने हीट किया, तो यहाँ पर जो पर्पल कलर है वो ख़त्म हो रहा है और कलरलेस जो है यानी जो वाइट कलर है इन अदर वर्ड्स वो अपीयर हो रहा है। ठीक, पर्पल कलर क्या हो रहा है? फेड हो रहा है, ख़त्म हो रहा है। क्यों ख़त्म हो रहा है? क्योंकि आयोडीन जो है उसने हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करके प्रोडक्ट बनाना शुरू कर दिया। तो पर्पल कलर जो ख़त्म हो रहा है वो इस चीज़ की इंडिकेशन है कि हमारे रिएक्टेंट्स ने प्रोडक्ट्स में चेंज होना शुरू कर दिया है। ठीक है जी, ओके, अगर हम रिवर्स रिएक्शन की बात करें तो रिवर्स रिएक्शन में क्या होगा कि Hydrogen Iodide जो है अब वो हीट हो गए, अब उसको हमने हीट करना है। पहले हमने हाइड्रोजन और आयोडीन के वेपर्स को हीट किया, अब रिवर्स रिएक्शन है तो इसमें जाहिर है प्रोडक्ट्स को हीट करेंगे। प्रोडक्ट्स अगर हीट करेंगे तो क्या होगा, पर्पल कलर रीअपियर, दोबारा अपीयर होना शुरू हो जाएगा। फॉरवर्ड रिएक्शन में पर्पल कलर फेड हो रहा था क्योंकि वहाँ पर Hydrogen Iodide बन रहा था जो कि कलरलेस है, तो वहाँ पर पर्पल कलर ख़त्म हो रहा था। अब रिवर्स रिएक्शन में क्या हो रहा है, रिवर्स रिएक्शन में अगर आप लोग देखो तो दोबारा से आयोडीन बन रही है, तो दोबारा से पर्पल कलर रीअपियर होना शुरू हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अगेन Hydrogen Iodide ने डिकम्पोज होना शुरू कर दिया है इनटू आयोडीन। दोनों रिएक्शन याद रखिएगा हीटिंग पे होंगे। ये जो एरो के ऊपर आपको डेल्टा साइन नजर आ रहा है ये हीट को शो कर रहा है, ठीक है जी। तो इस केस में क्या है कि Hydrogen Iodide जो है वो रिएक्ट करेंगे एज रिएक्टेंट और प्रोड्यूस करेंगे हाइड्रोजन और आयोडीन। और चूंकि ये हमारा जो पहला रिएक्शन है उसका रिवर्स है, इसलिए हम इसको क्या कहेंगे, इसको हम रिवर्स रिएक्शन कहेंगे, ठीक है जी। तो फॉरवर्ड रिएक्शन में क्या हुआ, हाइड्रोजन आयोडीन ने रिएक्ट करके Hydrogen Iodide बनाया। रिवर्स रिएक्शन में क्या हुआ, Hydrogen Iodide ने हाइड्रोजन और आयोडीन बनाई। फॉरवर्ड रिएक्शन में पर्पल कलर फेड हुआ, डिसअपियर हुआ, जबकि रिवर्स रिएक्शन में पर्पल कलर रीअपियर हुआ। उसका रीज़न मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है जी। आगे चलते हैं जी। ओवरऑल रिएक्शन है, उसके बाद यही आपने हेडिंग कर लेनी है एज इट इज़। ये चार हेडिंग्स आएंगी आपके आज के टॉपिक में। पहली हेडिंग जो मैंने आपको बताई थी जी, formation of hydrogen iodine, hydrogen iodide, और सेकंड हेडिंग मैंने आपको बताई फॉरवर्ड रिएक्शन की, थर्ड हेडिंग मैंने आपको बताई रिवर्स रिएक्शन की, और अब फोर्थ हेडिंग है आपकी ओवरऑल रिएक्शन की। तो ओवरऑल रिएक्शन अगर हम लिखेंगे तो उसको हम किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे, इसमें आपको जो है वो आपकी बुक पे इक्वेशन मिल जाएगी जिसमें हाइड्रोजन और आयोडीन रिएक्ट करके Hydrogen Iodide बना रहे हैं और दरमियान में एक डबल एरो है, ठीक है। तो वो डबल एरो इंडिकेट क्या कर रहा है, जो फॉर जो सीधे वाला एरो है वो फॉरवर्ड डायरेक्शन को शो कर रहा है और जो बैक वाला एरो है वो रिवर्स को शो कर रहा है। इसी तरह से ये डायग्राम है आपकी बुक की, इसको अगर आप लोग देखो तो इसमें भी जो पहली वेसल है उसमें हाइड्रोजन गैस कलरलेस है और आयोडीन गैस क्या है, पर्पल कलर है। कम्बिनेशन होगा, जब हाइड्रोजन और आयोडीन कंबाइन करेंगे तो पर्पल कलर क्या हो जाएगा, फेड हो जाएगा, यानी पर्पल कलर डिसअपियर होना शुरू हो जाएगा और क्या होगा कि Hydrogen Iodide बन जाएगी। लेकिन अगर हम Hydrogen Iodide को हीट करेंगे तो रिवर्स में क्या होगा, डिकम्पोजिशन होगी और पर्पल कलर क्या होना शुरू हो जाएगा, रीअपियर होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। वही बात है जिसको उन्होंने डायग्रामेटिकली शो किया हुआ है और ये डायग्राम आप लोगों ने करनी है, ठीक है।
अच्छा, ये छोटा सा मैंने एक फ्लो चार्ट टाइप बनाया है जो आपको मज़ीद इसको समझने में आसानी होगी। ये जो आपको वाइट कलर का नज़र आ रहा है ये है जी हाइड्रोजन, और जो पर्पल है ये क्या है जी? आयोडीन। हाइड्रोजन और पर्पल क्या होंगे जी? रिएक्ट करेंगे और क्या बनाएंगे? Hydrogen iodide, जो आपको नीचे नज़र आ रहा है, जो कि कलरलेस है, ठीक है। तो चूंकि एच टू है, दो हाइड्रोजन रिएक्ट करेंगे, इस तरह से आई टू है तो दो आयोडीन है, तो दो टू आई बनेंगे, ठीक है जी। दो टू आई नहीं, सॉरी टू एच आई, ठीक है जी। टू एच आई का मतलब क्या है कि एच आई के दो मॉलिक्यूल्स बनेंगे, लेकिन एच टू का मतलब क्या है कि हाइड्रोजन और हाइड्रोजन ने बॉन्ड बनाया हुआ है, ठीक है जी। तो एच टू और आई टू के रिएक्शन से क्या बन रहा है? टू एच आई, यानी Hydrogen Iodide के दो मॉलिक्यूल्स, ठीक है जी। तो ये हमारा हो गया फॉरवर्ड रिएक्शन जिसमें हाइड्रोजन और आयोडीन रिएक्ट करके Hydrogen Iodide बना रहा है। इसी तरह से हमारा होगा जी रिवर्स रिएक्शन जिसमें Hydrogen Iodide वापस हाइड्रोजन और आयोडीन बनाएगा, ठीक है जी। अब एरोज के जो कलर हैं उससे भी आपको समहाउ आइडिया हो रहा होगा कि मैंने एक एक को वाइट रखा है, एक को पर्पल रखा है। तो वाइट वाले में क्या है कि जो प्रोडक्ट हमारे पास बन रही है वो क्या है? कलरलेस। और जो पर्पल वाला है वो क्या शो कर रहा है कि जो हमारे पास प्रोडक्ट बनेगी उस केस में, यानी रिवर्स रिएक्शन के केस में, वो क्या है? पर्पल कलर की है। तो जब हमारा फॉरवर्ड रिएक्शन होगा तो कलरलेस प्रोडक्ट्स अपीयर होंगे, पर्पल कलर डिसअपियर होगा। और जब हमारा रिवर्स रिएक्शन होगा तो रिवर्स रिएक्शन में पर्पल कलर अगेन रीअपियर होगा। रीअपियर होने का मतलब यह है कि दोबारा से आयोडीन बनना शुरू हो गई, ठीक है जी। I hope इस फ्लो चार्ट के बाद आप लोगों को ये समझ आ गया होगा the formation of hydrogen iodide. अब आप लोगों ने करना क्या है, आप लोगों ने लर्न करना है जी example of reversible reaction जो आज हमने पढ़ी है, formation of hydrogen iodide, और अच्छे से पढ़ें, साथ साथ पढ़ें, ठीक है जी। And thank you very much, stay blessed.